शहरों को सस्टेनेबल बनाने में साइकिल एक बड़ा हथियार साबित हो सकती है। हमारे यहाँ शहरों की बनावट और बसावट ऐसी होती जा रही है जिसमें आप साइकिल चला ही नहीं सकते। एक और बड़े शहरों में रोड पर साइकिल के लिए जगह नहीं बची है, वहीं दूसरी ओर ऑटो और बाइक सेक्टर ने अंधाधुंध प्रचार के जरिए साइकिल को किनारे कर दिया है। छोटे शहरों और गांव में समस्या दूसरे किस्म की है। यहाँ साइकिल को गरीबी का प्रतीक मान लिया जा रहा है। प्राइवेट वाहनों की अंधी दौड़ में साइकिल चलाना हीनता की दृष्टि से देखा जाने लगा है। सादा जीवन और गरीबी जैसी चीज़ों को अभिशाप की जगह शर्मनाक समझा जा रहा है। लोग शर्म और हीनता से बचने के लिए साइकिल चलाना छोड़ प्राइवेट वाहनों की तरफ जा रहे हैं। कल्पना करिए कि अगर गांव के सभी लोगों ने साइकिल छोड़कर बाइक और कार ले लिया तो क्या होगा? शायद रोड पर चलने की जगह नहीं बचेगी। बाकी जो प्रदूषण होगा वो तो अलग। इसलिए ये ज़रूरी है कि साइकिल को फिर से अपनाया जाए। ये सस्ती है, सस्टेनेबल है और हमें स्वस्थ भी रखती है। इसके लिए हमें साइकिल को सम्मान से जोड़ना होगा। हमें साइकिल को प्रोत्साहन देना होगा और इसे चलने के लिए रोड पर जगह देनी होगी। ज़रूरत इस बात की है कि पढ़ा लिखा और बौद्धिक एवं अभिजात तबका फिर से साइकिल चलाना शुरू करे। महान चीनी दार्शनिक लाओत्से ने कहा था कि अगर आप दिशा नहीं बदलते तो शायद आप वहीं पहुंच जाएंगे जिधर आप बढ़ रहे हैं। पर्यावरण संकट को देखते हुए यह जरूरी है कि हमारी सभ्यता अपनी दिशा परिवर्तित करे।